दर्शक ब्रिन्द आजबंदा जंडई साथ दसक अगी अर्था दुई हजार साथ साल तिरा को कुरा हो तेस समय नेपाल का राजा थिये तिर्वुबन भीर बिक्रम सहा संपुड सकती आफनो हाथ मा लिये पने गद्दी बाट राजा लाई राणा हरुले चियूत गरी सके का थिये नन सता को भागधोर आफनो हाथ मा लिने राजा को अनेक प्रियाशका भावजुद पने राजा लाई सफल ता मिली राय को थिये न यशा इबेच राजा तिर्वुबनले दर्वार चाडनने निनई गरे सहयोक का लागी भारत लाई सुचीत गरे, भारत ले सहयोक को आस्वासन दियो अनि सुर्वभयो राणा सासन को पतन रप्रजातंत्र तर्पको ग्यात्रा भारत को सरण वे हजार साथ साल कातीक 21 गते राजा तिरखुबनले बनभोज संगयी शिकार का लागी नागार जुन्जान अनुमति का लागी प्रधान मंतिरी मुहन समसेर लाई खबर गरे राजा बाट बन्भोज र सिकार को एक्षा राखेनू तपकालीन प्रधान मंत्री मुहन समसेर लाई सामान्यनै लाग्यों। उनले राजा लाई अनुमति दिये। बन्भोज को लागे बाकस र चार गाडी तयार गरियो। राजा बिहानाई साद बजे तीर दरवार बाट निसकिये। गाडी दरवार बाट निसकियो तर पुक्त गाडी नागारजुन भने फुगेन। लैंचोर बाट गाडी नागारजुन तर्फ न लागे लाजिम पाट इस समय नेपाल को लागे भारतिय राजदुताबास सितल निवास मतियो। जो नहीले राष्ट्र पती निवास छा। राजा तिर्गुबन परिवार संगय गर गहनाले भरियो को बाकस नियर भारतिय राजदुताबास छिरे। राजा तिर्गुबन भारतिय दुताबास मा प्रवेश गरे को जानकारी भारत्या राजदूतले आफना प्रधान मंत्री जवाहर लाल निहरू लाई दिये। पठाई राजाली स्वास्ते को कारण देखेर महन समसेर का दुद्चंग भेट गरन अस्वीकार करे। गरी राज गुतियो। धर्मा भग्त माथेमा दसरत चन्ट टंक प्रषात आचारिया लगायत को शक्रियतामा निफाल प्रजाब परिशत को इस्तापना उननाई सै चौरानविसाल मा भयो। परजाब परिशत ले राणा सासक लाई ठाडए ललकार दई गतिविदी गरी रएको थियो। परजाब परिशत का गतिविदीले राणालाई निके कृद्ध बनायो। परजाब परिशत का नेता कारेकरता विरुद्ध ब्यापक धर पकटभायो। केही पकराव पने परेका थिये तेस्पेला। पकराव परने मते एक थिये सुक्र राजासास्त्री। राजात्तिरुभवन उपस्तेत भएकाई एक सभाले बंदी हरुलाई राज दुरहको अभियोगमा मृत्त्यु डंड दिनु परने बतायो। इक्ष्या नभय पने राजाले उनिहरुलाई बचाऊन सकेनन। राज दुरुहको अभियोगमा सुक्र राजासास्त्रीलाई उन्नाईसाई संथानब्बे माग नौ गते फासी दियो। धर्मबक्त माते मालाई माग भारा गते सिफल मा जुन्ग्याईयो। दसर अचन्द र गंगा लाल स्प्रेस्टलाई माग चौद गते गोली ठोकियो। इचार सहीत को मृत्युले राडा साचन को बिरोध को आवाज मलीन भैन उल्गो बन न थाले। तेस समय राडा बिरोध को अर्गो आवाज जयतु सस्कृतम आंदोलन को रूपमा अभिव्यक्त भैकु थियो। 2004 साल मा तिन धारा पाट साला का पिद्या थिले पाख्यक्रम मा सुधार उनुपरने, अंग्रेजी र सस्कृती पड़े का बिच समानता उनुपरने लगायद माग राकी आंदोलन करे। जुलुस प्रदसन भायो। उनियरुका केही माग सम्बोधन करन राणा सासक सहमत पनी भाय। दर हुडा रूपमा उनियरुका माग सम्बोधन भाय न। राणा बिरोधी आबाज थप सक्ति साली बंदे गयो। राणा सासनलाई देश वित्र राजा र जनताले सुनवती दीर आएका थिये। गुराजनेती पनी तेश वेला राणा रूको पक्षेमा थिये न। बारतमा महात्मा गांधीको नेत्रुत्तोमा सुतंत्रता आंदुलनले अंग्रेजलाई हायल कायल पारी रहे कुद्यो। तेहीं आंदुलनको परिणाम सुरूप बिलाई 2004 सालमा भारत फोन्न बाद्य भयो। अंग्रेज रा नेपाल का राणा सासक बीज तेश बेला राम्रो सम्मन्द थियो। अब भारत बाठ अंग्रेज बिदा भय पचे राणा सासन मा पने संकट को बादल मढारी न थाले। तेशले राणा सासक लाई मनो बैज्यानिक रूप मा कमजोर बनाई सते बुतियो। राणा विरुदी ख्यमा मा तेशले उत्षाहा थपी रए बुतियो। भारतमई रएका नेपाली अरुपने राणा सासन विरुद्ध संगटितुन थाले। 2006 साल मा नेपाली कंग्रेश को स्तापना राणा सासन विरुद्ध संगटितुने नेपाली अरुको प्रियासकई अभिवेक्तिको एक निरंतर ता थियो। नेपाली कंगरेस को इस्तापना नेपाली राष्टिया कंगरेस र्णों प्रजातिया कंगरेस को मिलन बाट भय। निपाली राष्ट्या कंग्रेस मां बीपी कोईरला तंक प्रशाद आचारिय गिरिजा प्रशाद कोईरला लगाय सक्रिय थिये निपाल प्रजातंत्र कंग्रेस मां सुर्य प्रशाद बाध्याई सुबाडसम से राणा महिंद्र विक्रम सहा लगाय सक्रिय थिये 2003 साल मा इस्तापना भाईपो नेपाली राष्ट्या कंग्रेश र 2005 साल मा इस्तापना भाईपो नेपाल प्रजातंत्र कंग्रेश को एकी करणले राणा सासन बिरुदको आवाज थप पुलंद बन्न थाले। अफनो गद्दिलाई नाई दाव मा राखेर भारतिया दुतवास को सरणमा पुड़े का थिये। येता राणा सासक बने अंग्रेश को सुझाप का लागे बिलायती राजदुतलाई बेटना पुगे। बिलायतले तेस बिला गद्दि खाली न राखन सुझाप दियो। माईला नाती ग्यानेंद्र भने छुटे का थिये। दिल्ली बजार स्तेथ मावली मा रवयका उनलाई पने बोलाउधा संका उपजन सक्ने उधा तेस बेला उनलाई नेपाल माई छोड़न बाध्य भयका थिये राजा तिरभुबन। राजाको इही बाध्य था राणा का अवसर बनेो. बेलायत को सुझा वनुसार नाई, राणाहरूले राजा तिरभुबन का माईला नाती ग्यानेंद्र सहालाई राज गद्धिमा विराजमान गराई. राजा कुरूपमा ग्यानेंद्र लाई भारतली माननेता दीये न, अमेरिकाले पनी भारतलाई ने पहिले माननेता दिने भरेको बेलायतले पनी आफनो भाका परिवर्तन करे। उसले पनी माननेता दिये न। राणाहरू अब साची कई संकटमा परी रहे का थी। 2007 साल कातिकमा राजा तिर्वबन दुतवास बाठ परिवार सहीत दिल्ली प्रस्थान करे। देश्ट पडेर राजाको दिल्ली प्रस्थान सवाबिक थीये न। जनता दुखी थीये भारतमा भने राजा तिर्वबन को भव्य स्वागत गरियो। बारत संगकई सलहा वमजिम उनी दिल्ली को सरण मा पुगे का थीये। अब समाधान का लागे भारत को भर पर्नु पर्नी अबस्ता आयो। भारत ले राजा, राणा, रक कंग्रेस सबै संग समानांतर रूपमा संबातलाई अगाडी बढ़ाईरोय कुगे। नेपाल को राजनतिक संकट समाधान का लागे दिल्ली ले तिन पक्षय बीच प्रस्ताप तिर्बो बनलाई राजा काई रूपमा निरन तरता दिने, प्रधान मंत्री राणा नै भायपनी जन प्रतिनितीको सरकार बनावने राजनतिक दल भुलना पाउने ब्यवस्ता करने बनने दियो। स्विकार गर्दै, सस्थ्र अंदुलन अंत्य भाईको गोशणा करेव। दिल्ली मा राजा, राडा र कंग्रेस बीच सम्झावता भाईपणी, राजा नेपाल मा फर्कना बाने पांकी नैत्यू। दिल्ली मा सम्झाउता भायपनी नेफाल शिर्न साथ राडा अरुले नियंत्रण मा लियर फेरी बंदित अब बनावने वैनन बंडे डर मा थिये राजा 104 वर्स अगी जंग बहादूर राडा को कारण गुमे को सक्ती अब राजा को हात मा आयको निश्चित गरना चाही रएका थिये राजा त्रभुबन राडा सासन को बेला सेना प्रधान मंत्री को नियंत्रण मा थियो उनले तेसलाई परिवर्तन गरी राजा को माता हतली आई आफनो सुरक्षा सुनेश्चित महय पची उनी 2007 साल फागुन 4 गते काठवांडव फर्किये निभाली जनताले राजा त्रुबन को तेसला भव्य स्वागत करें 2007 पागुन 7 गते राजाले निभाल भाठा राडा सासन को अंत्य गर्दै प्रजा तंत्र को घोशडा करें राणा सासन को अंत्य पचे प्रधान मंत्री मोहन समसेर नई बने उनका ग्रिया मंत्री बने बीपी कोई रला अनि सुरू बयो राणा राजा र कंग्रेश बीच को सत्ता संगर्ष राणा विस्तारै सत्ता को रिंग बाट बाही दिये अब संगर्श राजा र कंग्रेस बीच थियों, जसले जन्मायों पंचायती ब्यवस्था पंचायत को जन्म प्रजातंत्र प्राप्तिको लागी आफने राजगद्दी र स्तिर्पेस लाई पनी दाव मा लगाये का राजा तिरभुबन वो 2011 फागोन 30 गते सुजिल्यांड मा उपचार को क्रम मा निदन भयों राजा तिर्पुबन को निदन पची नेपाल को नया राजा बने महेंद्र भीर पिक्रम सहा 2011 साल चायत एक गते महेंद्र को गद्डी आरोहण भयो राजा महेंद्र आफना भुबा तिरभुबन भंदा नेक्कै पुरामा फरक थिये उनी चतूर रच्चा लाग थिये महत्तो पूड निड़ा लिना सक्ने छेमाता थियो उनमा अबस्ता परिपक्क भयपची निड़ाई लिने रण निड़ाई लिये पची न डग्मगाउने उनको बानी थियो प्रतिभा चिन्न सक्ने खोबी गई कारण महेंद्र अरुबंदा विशेश थिये राजा उनुबंदा अगी देखिने शक्रिय उनी राजा भयपची आफनो शक्रियता जन बड़ाउन थाले राजा महेंद्र का अगी तेस्पेला चुनावतिका चांग थिये भुगाकुम्रित्यु पची राजकाज उनको कादमा आई सक्थिक थियो चार बस अगी मात्र आयको प्रजातंत्रले जरा गाण्णप आयको थिये न दलरू आपसी किचा तानीमा थिये राजा कहिले मात्रीका प्रशाद कोईरलालाई प्रधानमंत्री बनाऊ थे तकहिवे ठंक प्रशाद आचार्यालाई कहिले उने टक्रक्या आई सिंगलाई प्रधान मंत्री बनाऊ थे तर राजनतिक स्टाइक्तो बने फ्राप्त उनसकी रईको थिये न। विकास निर्माड चौपट कियो। विकास निर्माड तपर को कुराबायों। येस्ताई तरिकाले देश को राजनति रह सासन चली रईको थियो। तेसी क्रम माँ दुयाजार सोरा साल मंग्सिर को जाडो माँ देश रजनता को अबस्ता भुजन राजा महेंद्र पश्चिम निपाल को प्रमण मा निसकीये। उनको यात्रा कासकी, भागलूं, तमगास, प्युठान, दांग, सल्यान दै वांके बर्धिया सम्मपुगे कुथियो। राजा महेंद्र को साथमा थिये प्रधान मंत्री बीपी क्वैराला र प्रराष्ट मंत्री डॉक्टर तुलसी किरी। एस प्रमण बाट राजा महेंद्र प्रप्रधान मंत्री बीपी दुवै जाना एकले अरकुलाई प्रभावित गर्ना चाहान थे। बीपी दुईत्याई मदबाट निर्वाचित प्रधानमंत्री थिये बने राजा महेंद्र देशको राजा। तर एस प्रमणले राजार प्रधानमंत्री बीचको सम्मंद सुधार बन्दापनी दल बिहीन पंचायती वेवस्था को विजारो पड़ करियो। 2012 साल माक सुर गते निपाल गंचमा राजा महेंद्र ले चेतावनी युक्त सैली मा भाशन गरे का थिये। वा बिग्रदाई गवायो भने मेरो पनी जिम्मेवारी छा। कर्तप्या पालन गर्ना केही कदम चालनु न परोश। मेरो पनी कर्तप्य छन। तीहुन सार्व भमिक्ता राष्ट्यता जनहित्को सम्रक्षण गर्न। यदि इबिशेमा सचा रूत्मा बादा पर्चा भने तेस बेला जे सुकै कदम चालना पनी पची भटने छाई न। तेस बेला नेपालीको सहयोक चाहांचु आमीले गरे नसकीने कुरा केही पनी छाई न। बाष्ण राजा महेंद्राली गरेको भएपनी लेकने डक्र तुल्ची गिरी भएपो धिरैको अनुमान थियो। डक्र गिरी नेपाली कंग्रेस कई भएपनी दल बिहीन पंचायती ब्यवस्ताको बिजारोपण मा उनको योगदान निकै महत्तो पोड थियो। तेस समय डक्र गिरी ले अपना भाषण मा राजा लाई खुब उचालने काम कर थे। राजा बनेको मुर्ती जस्तो चुक लागेर बसने होई न। राजा इस्वर को रुपो तरत्यों इस्वर अचल होई न। डक्र गिरी खा भाषण यस्तो यूँँ थे। डक्र तुल्सी गेरी लाई बीपी रा राजा महिंद्र को सम्वंद सुधार का लागे सवारी मा पठाईयों को भैपनी उनले आपनो रा राजा को सम्वंद सुधार गर ना लागे को बताई छा। राजा को भाशन पचे देशको राजनेती मा ठूलो हल चल पई दाभायो। डक्टर गीरी को नेपाली कॉंग्रेस वित्रै आलोचना सुरूभायो। उता राजा को भाशन लाई लियर पने विरोध सुरूभायो। एसाई समय मा प्रधान मंत्री बीपी ले नेपाल को समिधान उड़ प्रजातांत्रिक नभायको र एस समिधान लाई प्रजातांत्र ब्रुद्ध सचिलाई प्रियोकर्न सकीने आसाई को भाशन करे। राजा महेंद्र र प्रधान मंत्री बीपी कोईरला बेच संका उपसंका जारी थियो। तेसे क्रम मा राजा महेंद्र बने अब सत्ता अपनो हात्मा लिना अंतीम कसरत गरी रएगा धिये। बिलायत प्रमण जानू अगी उनले सुरेबहादुर थापालाई फुस एक गते, एक सं लिने बारे जानकारी गराए। उनले उक्तकुरा अपनो आत्मक थामा विक्त गरेगा सन। तेसकु केई दिन पची उनले सुरेबहादुर थापालाई साही गोषडाको मश्यवदात तयार गरना आगरहक गरे। सुरेबहादुर ले पने राजाको आग्या अनुसार नाई, साही गोषडाको मश्यवदात तयार गरे। 2017 फुस एक गते। रेडियो नेपाल ने भनेओ 233 बजे राजा बाट गोषडा हो दैछा। साही गोषडा बाट समिधान का विविन अधारा ने लंबन गरियो, गोषडाको केई समय पची नै, प्रधान मंत्री बीपी कोईरलालाई, गिरप्तार गरियो। उस एक गते काटफंडव को थापा थलीमा नेपाली कॉंग्रेस को भात्री समस्ता तरोड़ दलको महाधिवेशन थियो। प्रधान मंत्री बीपी कोईरलालाई, तेही नई गिरप्तार गरियो को थियो। यहां गिरिय मंत्री सुरे परशात बाद्याय, मंत्री गडेसमान सिंग, रसभामुक, कृष्ण परशात भट्राई लाई पने सेनाले पकराव कर्यो। 2007 साल को परिबर्तनले नेपाल बाट राणा सासन को अंत्य गरे को थियो। राणा सासन को अंत्य संगय जरता सक्ति साली बायका थिये, रसातमा जरता संगय राजा पनी सक्ति साली बायका थिये, किनके राणा बाट सक्ता राजामा आयको थियो। जरता का प्रतिनिदी राजनतिक दल ले सुझ भूच धंगा बाठा सासन संचालन न गरे सकती राजा को हात मा फुगने लगबक निश्चित धियो दल वित्राई पनी रद दल दल वीच पनी मिलन न भय पचे पंचाय ती वेवस्ता को जन्मा भयो जुल वेवस्ता नीर अंतर तीस वर्ष शम्मा शली रएओ यस वेवस्ता का सुत्रधार थिये राजा महिंद्र हवस्ता आज को लागी येतिनाई अरको अंकमा यस्ताई अरको विश्लेशर सहीत पुनहाँ पस्तीत वनेशाओ नमस्कार हम्मा वेवस्ता नीर वेवस्ता आजा आजाओाई घर सारावपता